Atopic dermatitis या एटोपिक Eczema एक कॉमन बीमारी है। ये करीब 20 परसेंट बच्चों को और 10 परसेंट बड़ों को होती है। इस बीमारी में पिछले कई सालों में कुछ नई दवाइयाँ आई हैं और इन दवाइयों के आने के कारण से इस बीमारी का इलाज कुछ ज़्यादा अच्छा हो गया है, पहले से बेहतर हो गया है। मैं हूं Dr. Shukla, एक Dermatologist. इस नए इलाज के बारे में आपको बताऊं उससे पहले थोड़ा बहुत इस Atopic dermatitis के बारे में आपका जानना जरूरी है, तभी आप नए इलाज को समझ सकेंगे। Atopic dermatitis या एटोपिक Eczema बच्चों के अलावा बड़ों में भी होता है और ये बड़े कष्टदायक बीमारी है। कष्टदायक मैं इसलिए कह रहा हूं कि इसमें खूब खुजली आती है, स्किन लाल हो जाती है, दाने बन जाते हैं और खुजली बड़े लंबे समय तक रहती है। ये बीमारी आती है और चली जाती है, इस तरह से फेजेस के चलते रहते हैं। ये बीमारी छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक किसी को भी हो जाती है। छोटे बच्चों में जनरली ये तीन महीने के एज से स्टार्ट हो जाती है और जो करीब पाँच साल तक उम्र तक रहती है। इस बीमारी में बच्चे के मुंह पे लाल दाने हो जाते हैं, खुजली आती है और हाथ पैरों में दाने बन जाते हैं। इसके बाद जो बच्चा बड़ा होता है, बारह साल तेरह साल, तब भी ये बीमारी आ सकती है, पर उसमें थोड़ा प्रेजेंटेशन डिफरेंट होता है। उसके अंदर जो कोहनी होती है और जो घुटने होते हैं उसके पिछले वाले भागों के अंदर दाने हो जाते हैं और खूब खुजली आती है, गर्दन के पीछे भी खुजली आती है। फिर एडल्ट्स में ये जो बीमारी होती है तब एडल्ट्स में भी इसी तरह से घुटनों के पीछे और कोहनियों के पीछे और गर्दन के पीछे खूब खुजली आती है, स्किन मोटी हो जाती है, काली पड़ जाती है और ये बीमारी लंबे समय तक चलती रहती है। अब अभी तक इस बीमारी के जितने भी इलाज चालू थे उन सबको टारगेट करते थे जो इसके कारण होते हैं Atopic dermatitis के। कारण क्या होते हैं आप जानते हैं। एक तो सबसे बड़ा कारण है जेनेटिक कारण है। अगर फैमिली हिस्ट्री है एटोपी की तो आपके Atopic dermatitis होने के चांसेस ज़्यादा हैं। दूसरा कारण है इम्यून सिस्टम में खराबी आने का। इम्यून सिस्टम के अंदर खराबी आने से इन्फ्लेमेशन हो जाता है और इन्फ्लेमेशन होने से वहाँ पे दाने और लाल स्किन बन जाती है। और तीसरी जो खराबी होती है उसमें होती है स्किन की खराबी। स्किन का जो बैरियर फंक्शन होता है, बैरियर फंक्शन से मेरा मतलब ये है कि स्किन अपनी जो है, इसकी जो ऊपर वाली लेयर होती है, सुपरफिशियल लेयर, स्ट्रेटम कॉर्नियम, वो अपने को बाहरी कीटाणुओं से और दूसरी जो केमिकल्स या दूसरी जितनी भी चीज़ें एनवायरनमेंट में है उन सबको अंदर नहीं जाने देती और अंदर का जो पानी होता है वाटर को उसको बाहर नहीं जाने देती। तो इस तरह से एक बैरियर का काम करती है। तो इस Atopic dermatitis में ये बैरियर फंक्शन इसका डिस्टर्ब हो जाता है, तो इससे स्किन सूख जाती है, पानी ज़्यादा बाहर जाता है और बाहर की चीज़ें हैं, कीटाणु वगैरह हैं, वो अंदर चले जाते हैं और उससे इन्फ्लेमेशन होता है। तो अभी जो दवाइयाँ हम काम में ले रहे हैं इन सबको हम टारगेट करके काम लेते हैं, लेकिन वो दवाइयाँ सारी उस स्टेज तक ही काम आ सकती हैं जब तक बीमारी बहुत ज़्यादा नहीं हो। जैसे कि अभी की हम स्किन को ड्राई है उसको ठीक करने के लिए हम moisturizers बराबर यूज़ करते रहते हैं। इन्फ्लेमेशन है उसको कंट्रोल करने के लिए अभी स्टेरॉइड की क्रीम लगाते हैं या टेक्रोलिमस यूज़ करते हैं।
और खुजली के लिए हम एंटीहिस्टामिन्स का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन बीमारी जब ज़्यादा होती है तो कुछ हमें ऐसी दवाइयाँ भी देनी पड़ती हैं खाने के लिए जो पूरे इम्यून सिस्टम पे काम करती हैं, जैसे कि स्टेरॉइड्स है, और जैसे कि स्टेरॉइड्स के अलावा दूसरी इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स हैं, जैसे कि साइक्लोस्पोरिन है या एजोथाइप्रिन है। लेकिन इन दवाइयों के साथ प्रॉब्लम क्या है, चूँकि पूरे इम्यून सिस्टम पे काम करती हैं इसलिए इनके साइड इफेक्ट और नुकसान भी बहुत होते हैं, इसलिए इनको हम लंबे टाइम तक नहीं दे सकते। तो अब जो पिछले कुछ सालों में नए इलाज आए हैं वो ऐसे इलाज आए हैं कि जो पूरे इम्यून सिस्टम पे काम न करके बल्कि इम्यून सिस्टम पर जहाँ पे खराबी है उन्हीं पे काम करते हैं, इसलिए इसको हम कह सकते हैं टारगेटेड थेरेपी। तो ये जो नई दवाइयाँ आई हैं इनमें पुरानी दवाइयाँ या जो अभी दवाइयाँ चल रही हैं उनके मुकाबले से एक तो ज़्यादा आराम आता है क्योंकि टारगेटेड थेरेपी है, नुकसान कम होते हैं और पेशेंट को जो रिलीफ है वो लंबे टाइम तक बना रहता है। ये इनका सबसे बड़ा फ़ायदा है। अब इन दवाइयों को सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने आप नहीं ले सकते, ये Dermatologist के सुपरविजन में ही लेना पड़ता है, क्योंकि इनके जो साइड इफेक्ट्स होते हैं उनको Dermatologist मॉनिटर करता रहता है। इन दवाइयों में एक दो चीज़ों को और ध्यान रखना पड़ता है। ये हमें ध्यान रखना पड़ता है कि आपकी बॉडी में कोई दूसरा इन्फेक्शन तो नहीं है, क्योंकि अगर कोई इन्फेक्शन होगा तो ये दवाइयाँ उस इन्फेक्शन को बढ़ा देंगी। इसलिए आपको ये दवाइयाँ चालू करने से पहले आपकी जांच की जाती है, ब्लड टेस्ट किए जाते हैं, दूसरे टेस्ट किए जाते हैं कि कहीं आपको टीबी तो नहीं है, कोई एचआईवी तो नहीं है, कोई हेपेटाइटिस तो नहीं है, या और कोई दूसरा खतरनाक इन्फेक्शन तो नहीं है। इसके अलावा इन दवाइयों को प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में भी नहीं दे सकते हैं क्योंकि नुकसान कर जाती हैं। इस टारगेटेड थेरेपी के अंदर हमारे पास दो तरह की दवाइयाँ खास कर आई हैं, एक तो है JAK inhibitors और दूसरे हैं biologics. JAK inhibitors का मतलब क्या होता है? देखिए, जैक कुछ एंजाइम्स होते हैं, एंजाइम्स प्रोटीन्स होती हैं, और ये जैक एंजाइम्स सेल के अंदर होता है, अपना जो कोशिका होता है उस कोशिका के अंदर होता है। और ये जैक क्या काम करते हैं, ये जो सेल की ऊपर की मेम्ब्रेन होती है यानी सेल की जो कवरिंग होती है, वहाँ के जो सिग्नल्स होते हैं उनको न्यूक्लियस तक पहुंचाते हैं, और न्यूक्लियस तक जब सिग्नल्स पहुंचते हैं उसके बाद वो इन्फ्लेमेशन चालू हो जाता है। उसके कारण से इन्फ्लेमेशन चालू होता है तो फिर वो दाने वगैरह सब बन जाते हैं। तो ये जैक जैक का ये काम है। अब अगर इनको इनहिबिट कर दिया जाए, इनको ब्लॉक कर दिया जाए, तो ये इन्फ्लेमेशन नहीं होगा। तो इन JAK inhibitors का यही काम है कि जैक को ब्लॉक कर देते हैं और जिससे इन्फ्लेमेशन नहीं हो पाता। तो JAK inhibitors के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। इन दवाइयों में जो दो दवाइयां हैं, टोफासिटिनिब और रुक्सोलिटिनिब, इनकी तो क्रीम आती हैं और उन क्रीम को जहाँ पे दाने हो रखे हैं, जहाँ पे प्रॉब्लम्स है, उन पे सुबह शाम लगाना पड़ता है और इसको बॉडी की 20% एरिया से ज़्यादा नहीं लगा सकते, इससे नुकसान हो सकता है, और इनको जनरली दो महीने से ज़्यादा हम इस्तेमाल नहीं कर सकते।
बाकी जितने आपके JAK inhibitors हैं उन सब की खाने की गोलियां आती हैं और खाने की गोलियां एक गोली रोज़ देनी पड़ती है और इसका असर चालू होता है करीब एक दो हफ्ते बाद और उसके बाद ये लंबे टाइम तक देनी पड़ती है। देखना पड़ता है पेशेंट की स्थिति क्या है, उसके हिसाब से इसको कंटिन्यू करना पड़ता है। अब बात करते हैं दूसरी तरह की नई दवाइयों की, और जो दूसरी तरह की नई दवाइयाँ जैसे मैंने आपको बताया ये हैं biologics. Biologics की दवाइयाँ बाकी सब दवाइयों से बिल्कुल अलग होती हैं। अलग कैसे होती हैं? ये केमिकल्स नहीं होते हैं जैसी और दवाइयाँ होती हैं। ये तो लिविंग सेल्स से प्रोटीन निकालते हैं और उसकी दवाइयाँ बनाते हैं। अब ये लिविंग सेल्स आपके बैक्टीरिया के हो सकते हैं, प्लांट के हो सकते हैं, एनिमल्स के हो सकते हैं और यहाँ तक कि ह्यूमन के भी हो सकते हैं। और इनसे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ बनाई जाती हैं और ये एंटीबॉडीज़ उस एंटीजन के खिलाफ या जो नुकसान वाली चीज़ है उसके खिलाफ काम करती है और इन्फ्लेमेशन को दूर करती है। तो biologics जितनी होती हैं वो एग्जैक्टली वहीं काम करती हैं जहाँ पे जहाँ पे इम्यून सिस्टम में खराबी है और इसलिए ज़्यादा फ़ायदा होता है और उससे आपको नुकसान कम होते हैं। Biologics को हम खाने की गोलियों के रूप में नहीं दे सकते। इनको या तो आईवी ड्रिप के द्वारा दिया जाता है और या फिर इनको स्किन के नीचे इंजेक्शन के रूप में लगाते हैं, जिसे कहते हैं सबक्यूटेनियस इंजेक्शन। Atopic dermatitis में हम जो biologics को यूज़ करते हैं, हम उन्हीं पेशेंट्स में यूज़ करते हैं जहां बीमारी बहुत बढ़ी हुई होती है या नॉर्मल ट्रीटमेंट से पेशेंट ठीक नहीं हो पा रहा है, तभी इन दवाइयों को इस्तेमाल करते हैं। इन दवाइयों में biologics में दो दवाइयाँ आजकल काम में आ रही हैं, ड्यूपिलुमैब और ट्रेलोकिनुमैब। अभी इन दो के अलावा कई और दवाइयों पे काम हो रहा है, करीब तीस biologics पे काम हो रहा है और जल्दी कुछ और biologics हमारे atopic dermatitis के लिए आने वाली हैं। जो ड्यूपिलुमैब है, इस दवाई को छः महीने से बच्चे से लेके बड़े तक किसी को भी दे सकते हैं और इसके पहले दो इंजेक्शन दिए जाते हैं और उसके बाद हर पंद्रह दिन में एक इंजेक्शन दिया जाता है। ट्रेलोकिनुमैब जो है वो अभी बड़ों के लिए अप्रूव है, केवल अठारह साल और उससे बड़ों के लिए, बच्चों के लिए नहीं दी जा सकती। ये दवाई ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी से तैयार होती है। इसके चार इंजेक्शन लगाए जाते हैं और उसके बाद हर पंद्रह दिन में एक इंजेक्शन लगाया जाता है। ये दोनों जो biologics हैं, इनके कारण से आंख में जलन हो सकती है, आंख लाल हो सकती है, आंख में दर्द हो सकता है और इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, गला खराब हो सकता है। Biologics और JAK inhibitors अभी इंडिया में काफ़ी महंगे हैं, लेकिन धीरे धीरे सस्ते होते चले जाएंगे, इसलिए अभी तो आम आदमी के पहुंच से बाहर हैं, लेकिन जब ये इंडिया में बनने लग जाएंगे तब ये दवाइयाँ सस्ती हो जाएंगी। Biologics और JAK inhibitors के अलावा एक और दवाई atopic dermatitis के लिए नई आई है, जिसे बोलते हैं क्रिसाबोरोल ऑइंटमेंट। ये सिर्फ लगाने की दवाई है, दिन में दो बार लगाई जाती है और ये तीन महीने से बड़े बच्चे के लिए या बड़े आदमी के लिए ये काम में ली जा सकती है। इससे भी काफ़ी फ़ायदा होता है और अगर ये नहाने के तुरंत बाद लगाई जाए तो और भी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। इन सब नई दवाइयों के अलावा अभी भी जो बैरियर फंक्शन है उसको ठीक करने के लिए अपन moisturizers use करते हैं, पर अभी जो moisturizers यूज़ करते हैं उसमें यूरिया है, ग्लिसरीन है और पेट्रोलियम जेली है, इनको इस्तेमाल करते हैं और ये बहुत अच्छी है, ज़रूरी भी है। लेकिन अब कुछ नए moisturizers में इनमें ऐड कर दिए गए हैं। इनमें सेरामाइड्स हैं, सैपोनिन्स हैं और कोलाइडल ओटमील है। इन moisturizers को ऐड करने से बीमारी में और ज़्यादा फायदा होता है। इन सब नई दवाइयों के अलावा जो phototherapy है, जो पहले से दी जाती रही थी, लेकिन अब उसका यूज़ बढ़ गया है। phototherapy के अंदर हम narrow band ultraviolet B light इस्तेमाल करते हैं और इसको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना पड़ता है और इससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा होता है। तो आज का टॉपिक हम यहीं समाप्त करते हैं। अगली बार फिर किसी एक नए टॉपिक के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं आपसे आज्ञा चाहता हूं। धन्यवाद।